सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें इंपोर्ट करने के बाद आपको इस तरीके से उसको तीर्षा करने के बाद आपको इसका डियुरेशन है वह उपर वाले लेयर के रही करने है फिर उसके बाद आपको इन अनिमेशन वाला ओप्शन मिलता है उसमें आपको क्लिक करने है और निचे स्क्रोल करके तो आपको इहाँ पर मिलेगा फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं गाफी अच्छा ये एनिमेशन अब आप हाम इसमें देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स यहाँ पर हमने प्लस वाला मार्क लगा तो वहाँ पे हमीं इस्टॉपक करने है फिर लेयर वाल ऑप्श県 में जाके effects effect वाल option मिलता है उसमें हमें चले आना है फिर हमें यहाँ पे get more में जाके एक effect डाउलोड करना है VHS rewind आप इसे download कर लीजे get more में जाके इसमें आपको click कले ना है फिर वापीज से एक और option आता है VHS rewind वाला इसको आपको थोड़ा सा चोड़ा कर लेना है फिर उसके बाद याँ है पे ओर्नार में आपको 3 ڈॉरक मिलता है उसमें आपको click करके इसको duplicate करने को बाद देख सेको एक और duplicate आ चुका इसका, इसको आपको slide करके इसके आगे तो vari ket ko लेना है और इसका setting है वो आपको 100 करना है 100 करने के बाद यहाँ पर पहले वाले में आपको आजाना है फिर उसके बाद यहाँ पर audio में जाके एक मैंने जो नीचे description में glitch effect का जो sound है उसको मैंने नीचे description में इंट्रो पैक में डाल दिया है सो फ्रेंड्स यहाँ आप लोग sound सुन जखते हो फ्रेंड्स आपको लोगो वाले layer में click कर लेना है फिर out animation आपको इसके set कर लेना है fade करने के बाद आपको tick में click कर लेना है फ्रेंड्स इसको play करते है सो फ्रेंड्स यहाँ आप लोग देखते हो काफी अच्छा animation और effect हमें इस इंट्रो में देखने को बिल रहा है सो फ्रेंड्स उमीद करते हूं यह वीडिया आपको पसना है होगा और पसना है यह वीडियो को लाइक कर देना अपने दोस्तों ख्राश शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राब करके पहले आइकन को प्रेस करेंड़ा तब तक लिए टेक कियर एंट गुडबाई प्रेंड़ करते हैं